एक शाम एक गांव में युवती बहुत ही खूबसूरत अनामिका बारिश में खेलते हुए आइसक्रीम खा रही थी। ठीक उसी वक्त शहर में रमेश खिड़की के पास खड़ा था और बारिश देखते देखते गर्मा गर्म मकई खा रहा था। क्या पता था कि भगवान इन दोनों की जोड़ी बना रखी है। एक दिन करीबन जब सुबह के 9 बजने वाले थे, अनामिका बिस्तर पर मजे से सो रही होती है। उसकी माँ मेघमाला हाथ में घंटी लेकर गुस्से से अनामिका के बिस्तर के पास आकर खड़ी हो जाती है। ढेर सारे पूजा पाठ के बाद एक बेटी हुई। मेरी सास और पति कहते थे कि ये हमारी घर की लक्ष्मी है और इस बहाने इतना प्यार दुलार किया कि देखो अभी तक सो रही है। देखो मैं कैसे सबक सिखाती हूँ, रुको। इस तरह से गुस्से से वो अनामिका के कान के सामने आकर घंटी बजाने लगती है। घंटी की आवाज सुन के अनामिका हड़बड़ा के जग जाती है और वो गुस्से से देखती है। कितनी बार कहूँ माँ, पहले जग जाने पे भी कोई काम नहीं है। मैं 10 बजे तक सोना चाहती हूँ। चाय मांगू चाय दो, खाना मांगू जब तब खाना दो। अभी ये मायके है ना, तो तुम जो मर्जी कर लो। कल जब शादी होगी, ससुराल जाओगी, तब तुम्हें सही सबक मिलेगा। इस तरह वो धमकाती है। ठीक उसी दौरान मेघमाला की सासू माँ शांभवी वहां पे आ जाती है। मेरी पोती है तो लड़की नहीं है क्या? ये कहकर मेघमाला हंसती है। अनामिका और शांभवी उसे गुस्से से देखने लगती है। हमने इसे बचपन से ही माँ लक्ष्मी की तरह पाल पोस के रखा है। ससुराल में भी जहाँ इसे माँ लक्ष्मी की तरह रखा जाएगा वहीं पे हम ब्याह देंगे। फिर तो बेटी की शादी देखने का मेरी किस्मत ही नहीं होगी। ऐसा कहकर पूजा की घंटी लेकर मेघमाला वहां से चली जाती है। शांभवी अनामिका के बगल में बिस्तर पर बैठ जाती है और कहती है कि सास ससुर पति ससुराल के सभी लोग उसका बहुत अच्छे से देखभाल करेंगे। ये सुनकर अनामिका बहुत खुश हो जाती है और वहीं पे बैठे बैठे वो सपने देखने लगती है कि ससुराल में जाने के बाद भी वो रानी की तरह खुश है। उधर शारदा, प्रसाद और रमेश तीनों तैयार होके आके हॉल में बैठ जाते हैं। पंडित जी ने कहा था कि समय पे आ जाएंगे, पर अभी तक आए नहीं। समय पे लड़की देखना है, फैसला लेना है, बहुत काम है, नहीं तो जाना ही रोकना पड़ेगा।
परेशान मत हो शारदा, पंडित जी के बारे में तो तुम जानती हो।
वो कह ही रहे थे तभी हड़बड़ाते हुए पंडित जी वहां पे आते हैं। शारदा जी माफ कीजिएगा, थोड़े रास्ते पे अटक गया था, चलिए अभी चलते हैं। पंडित जी पहले ही बता देती हूँ, मैं उसकी परीक्षा लूंगी। अगर वो लड़की परीक्षा में पास करती है तभी वो इस घर की बहू बन पाएगी और नहीं तो नहीं बनेगी।
अरे शारदा, मेरी माँ ने तुम्हारी क्या परीक्षा ली थी यहाँ?
अब समय बदल गया है जी। आपकी मर्जी, आप उसे हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, साइंस जिसकी भी परीक्षा लेना चाहती है आप ले लीजिए। मुझे गारंटी है वो जरूर पास करेगी और इसी घर की बहू बन के वो आएगी। ऐसा कहकर वो तीनों घर से निकल जाते हैं। फिर अनामिका के घर पे पहुंचते हैं। शारदा प्रसाद एक सोफे पे जाके बैठते हैं। अनामिका एक चेयर पे बैठती है। उसके चेयर के पीछे उसकी माँ मेघमाला और दादी शांभवी खड़ी होती है।
रमेश और अनामिका एक दूसरे को देखकर शर्मा जाते हैं। देखो बेटा, मैं तुमसे कुछ सवाल पूछूंगी, सही जवाब देना। अगर तुम्हारे जवाब सही हुए तभी घर की बहू बनोगी। पूछिए, मैं जवाब दूंगी। ससुराल में बहू कैसी होती है? आज्ञाकारी, शांत, माँ लक्ष्मी की तरह। अनामिका का ये जवाब सुन के शारदा बहुत खुश हो जाती है। वो हर मुद्दे पर बात करती है। फिर शुभ मुहूर्त देखकर रमेश और अनामिका की धूमधाम से शादी करा दी जाती है। उसके बाद अनामिका अपने ससुराल में आ जाती है। एक दिन अनामिका नींद से उठ के सीधा बेड पे बैठ जाती है। सासू माँ शारदा हाथ में कॉफी लेकर वहीं पे खड़ी थी। बहुत अच्छा माँ जी, हर दिन जब मैं सुबह उठूं आप मुझे ऐसी ही कॉफी ला के दिया कीजिए। कहकर वो कॉफी पीने लगती है और शारदा वहां से चली जाती है। फिर थोड़ी देर के बाद बहू रानी आके डाइनिंग टेबल के पास बैठती है। शारदा गर्मा गर्म नाश्ता बनाकर वहां पे ले आती है। अनामिका अच्छे से नाश्ता करती है। शारदा उसी के बगल में खड़ी होकर हाथ पंखे से हवा कर रही होती है। थोड़ी देर के बाद अनामिका जाके सोफे पे बैठती है। ससुर जी प्रसाद टीवी ऑन कर देते हैं। तब तक पति रमेश उसे अखबार ले आके देता है। इस तरह का बिस्तर पे लेटे लेटे बहुत ही हसीन सपना देख रही थी अनामिका। वाह, ससुराल में बहू की जिंदगी शुरू हो गई, कितना अच्छा है। इस तरह सोचते हुए वो आंखें खोलती है। तभी सासू माँ शारदा हाथ में झाड़ू लेकर वहीं पे खड़ी होकर अनामिका से गुस्से से कहती है, अनामिका जल्दी से नींद से उठ के झाड़ू लगाओ और रंगोली दो। अब चूंकि कोई दूसरा चारा नहीं था, इसलिए अनामिका झाड़ू उठाती है और आंगन में जाके झाड़ू लगा के वहां पानी छिड़क के रंगोली डालती है। फिर वहां शारदा आके, रंगोली डल गया ना, अब जल्दी से किचन में जाओ, वहां पे बर्तन पड़े हैं, साफ करो। अब चूंकि कोई और चारा नहीं था, इसीलिए अनामिका जाके बर्तन धोने लगती है। तब तक शारदा सब्जी लेके वहां आ जाती है। बहू, एक चूल्हे पे चावल चढ़ाओ और दूसरे चूल्हे पे सब्जी काट के सब्जी बना लो। तुम्हारे पिताजी को अभी के अभी ऑफिस निकलना है, जल्दी करो। इतना कहकर वो चली जाती है। अनामिका रोने ही वाली होती है, पर अगर वो जोर जोर से रोई और सासू माँ आके उसकी पिटाई कर दी तो, ये सोचकर वो मन ही मन बहुत दुखी हो जाती है। और मुझसे नहीं हो पा रहा है, अब मैं खाना पकाने के बाद थोड़ा आराम करूंगी। ऐसा सोच ही रही थी, तब तक शारदा जाके घर पोंछने के लिए पोछा ले आती है। सब्जी बनाने से पहले जाके जल्दी से घर को पोंछ दो, बिना साफ किए हुए घर में नाश्ता नहीं परोसते, ये बात याद रखना। ठीक है माँ जी। इतना कहकर डंडा लेकर अनामिका घर को पोंछने के लिए चली जाती है। वहीं सासू माँ शारदा सोफे पे बैठी होती है। तभी किचन से कुकर की विसल सुनाई देती है। अनामिका, कुकर का 3 विसल हो गया है, जल्दी जल्दी साफ करके खाना ले आके डाइनिंग टेबल पे रखो, बाप बेटा आके नाश्ता करेंगे। इतना कहते ही अनामिका जल्दी जल्दी घर को साफ करती है। फिर डंडे को साइड में रख के वो भागते हुए किचन में जाती है। गर्मा गर्म इडली कटोरी में लेकर अनामिका डाइनिंग टेबल पे लाके रखती है। फिर शारदा, प्रसाद और रमेश तीनों आके डाइनिंग टेबल पे बैठते हैं। अनामिका को भी बहुत भूख लगी थी। प्रसाद उसके चेहरे को देखकर कहने लगते हैं,
तुम भी जाके नहा के आओ बहू, और फिर नाश्ता कर लो।
ये सुनकर अनामिका बहुत खुश हो जाती है, पर उस बीच में शारदा घुस के कहने लगती है, पिताजी ने कहा इसलिए सुन के खुशी के मारे तुम 10 इडली मत खा लेना, बस 4 ही इडली खाना है। इडली खा के जाके कपड़े धो लेना, उसके बाद बाजार जाके मेरे साड़ी का फॉल लगवा ले आना। हे भगवान, ससुराल में बहू का ऐसा हालत होता है क्या? मेरी दादी ने जो कहा था और मैंने जो सपना देखा वैसे तो कुछ भी नहीं है। पर धीरे धीरे अनामिका काम करना सीख जाती है और खुशी खुशी जीवन बिताने लगती है। आज यहीं तक, नई कहानी लेकर जल्द हाजिर होंगी। नमस्कार। बहुत तेज बारिश हो रही थी, मानो कि कोई बड़ा पहाड़ सर पे टूट गया हो। टूटा हुआ दिल लेकर बहू अनामिका रो रही थी। हे भगवान, मेरे पे बिजली गिरा दीजिए, मैं किसी की मदद नहीं कर सकती हूँ। इससे बेहतर है कि आप अपने में मुझे मिला लीजिए। तभी अचानक से बहुत जोर से बादल गरजता है और बिजली गिरती है, जहां नाटी बहू अनामिका खड़ी थी, और इसी के साथ उस बिजली में एक पेड़ जल जाता है। आपको इस नाटी बहू पर थोड़ी भी दया नहीं आ रही है। मैंने कहा कि बाज मुझ पे गिराओ और आप उस पेड़ को जला दिए। अब तो मैं आपसे विनती भी नहीं कर सकती हूँ, मैं कहीं जाके कूद के ही मर जाती हूँ। ऐसा कहकर जैसे ही नाटी बहू चट्टान से कूदने ही वाली थी, अचानक से पानी ऊंचाई तक आ गई और वो पानी देखकर हैरान रह गई। जब नाटी बहू रानी उस पानी को देख ही रही थी, तभी वहां से एक देवी प्रत्यक्ष दर्शन देती है। तुरंत पानी गायब हो गया। अनामिका ने भी अपना आंसू पोंछा। अगर मरने ही आई हो तो सबको इस तरह से क्यों बुला रही हो? तुमको कूदना था तो कूद जाती। तब से तुम देखी जा रही हो, आंसू पोंछ रही हो, आसमान को बुला रही हो। तुमने बिजली गिरने को कहा तो जाओ, जाके कूद जाओ, फिर देर क्यों कर रही हो? देवी की बातें सुन के अनामिका को बड़ा गुस्सा आया। फिर वो देवी से कहने लगी, अब सच में कोई देवी है या फिर देवी सच की यहाँ आई है? जब मैं इस तरह परेशान हूँ, रो रही हूँ, आपको मेरी इस हालत में मदद करनी चाहिए, उल्टा आप मुझे मरने को कह रही हैं। अच्छा ठीक है, तो बताओ तुम क्यों मरना चाहती हो? हो सकता है कि मैं तुम्हें मदद करूं, और अगर नहीं हो पाएगा तो तुम अपनी जान दे देना। मेरा मरने का वजह मैं ही हूँ, मुझे देखिए। अच्छा, नाटी हो इसलिए? हाँ, नाटी नाटी नाटी, ये नाटी होना ही सबसे बड़ी वजह है मेरे लिए। शुरू में मेरे पति ने मुझे नाटी कहकर मुझसे रिश्ता तोड़ दिया। मैं खुद से नफरत करने लगी। बहू नाटी है इसलिए सासू माँ ने मुझे स्वीकारा नहीं। रिश्तेदार, आस पड़ोस वालों ने बस मेरा मजाक ही उड़ाया। मैं हंसी का पात्र बन के रह गई। सुन लिया ना आपने मेरी कहानी, समझे? इस तरह से बौनी अनामिका अपनी एक एक तकलीफों के बारे में खुल के बताने लगी।
बौनी बहू अनामिका सिंक के पास टूल रख के बर्तन धोया करती थी। जब भी किचन में सासू माँ शारदा आती थी, वो बौनी बहू को देखकर हंसती थी और बाहर से दिखाती थी कि उसे बड़ा गुस्सा आ रहा है और आके कहती भी थी, अरे बौनी बहू, और कितना समय लोगे इस तरह बर्तन धोने में? घर पे और भी बहुत सारा काम है, चलो जल्दी करो ये सब। इतना कहकर वो अनामिका के सर पे ठोकर मार के वहां से चली जाती थी। बौनी अनामिका दुखी होकर रोते रोते फिर से बर्तन मलने लगती थी। तभी पति रमेश ऑफिस से घर लौट आते हैं। सोफे पे बैठ के कहने लगते हैं कि उसे सर में दर्द हो रहा है। Anamika, my dear sweetheart. हाँ जी, आ रही हूँ। मुस्कुरा के स्टूल से नीचे उतर के वो जल्दी जल्दी अपने पति रमेश के पास जाती है और फिर अपने पति से पूछती है, बताइए क्या चाहिए आपको? मेरा बहुत सर दर्द हो रहा है, जल्दी से तुम एक कप गर्मा गर्म स्ट्रॉन्ग चाय बना के ले आओ। ठीक है जी, अभी लेके आती हूँ। इस तरह कहने पे बौनी अनामिका किचन में चली जाती है। स्टूल पे खड़ी होकर वो चाय बनाने लगती है। फिर ग्लास में चाय डाल के वो रमेश के लिए ले जाती है। रमेश खुश होकर चाय पीता है। अनामिका वहीं पे खड़ी होकर अपने पति को देख रही होती है। फिर चाय खत्म हो जाने के बाद वो कप अनामिका को दे देता है। अनामिका, मैं सोने जा रहा हूँ, 1 घंटे बाद जगा देना। अच्छा ठीक है जी। इतना कहकर बौनी अनामिका वहां से किचन चली जाती है। रात में जब करीबन 9 बज रहे थे, अनामिका घर का सारा काम काज खत्म करके बेडरूम में आती है। रमेश वहां पे अनामिका का इंतजार कर रहा होता है। जैसे ही अनामिका आती है, तुम आई हो अनामिका? हाँ आई हूँ जी। ऐसा कह के वो बेड पे जाके बैठती है। रमेश चमेली का फूल निकाल के अनामिका के बालों पे लगा देता है। फिर बौनी अनामिका को वो गले लगा लेता है। फिर दोनों अच्छा समय बिताते हैं। इसी तरह दिन निकल रहे थे, पर सासू माँ शारदा कोई मौका नहीं छोड़ती थी बहू अनामिका को डांटने का और साथ ही सर पे ठोकर भी मारती थी। फिर एक दिन अपने जान पहचान के बीच में ही एक बर्थडे पार्टी थी। रमेश अनामिका को वहां ले जाता है। वहां अनामिका का बौनी होने की वजह से सभी लोग उसका मजाक उड़ाने लगते हैं। तभी वहां पे उसकी एक दोस्त की पत्नी, अरे देखो देखो, बुरा मत मानना, अब चूंकि यहाँ पे कैंडल नहीं है तो देखो यही आ गई है हमारे रमेश की नाटी पत्नी अनामिका, देखो बिल्कुल मोमबत्ती की तरह है। ऐसा कह के हंसने लगी। स्वप्ना के साथ साथ और भी सारी महिलाएं भी हंसने लगे। रमेश अपमान बोध करने लगता है। अनामिका वहीं खड़े खड़े रोने लगती है। फिर वहां से गुस्से से रमेश घर चला जाता है। फिर बिना बात किए हुए अनामिका भी उसके पीछे पीछे घर लौट आती है। अनामिका परेशानी हालत में रोते रोते बेडरूम में आती है। रमेश उसे देखकर गुस्से से कहने लगता है, तुम्हारी वजह से आज मुझे अपमानित होना पड़ा। तुम बौनी लड़की आज ही मेरी जिंदगी से चली जाओ। रमेश की ऐसी बातें सुन के अनामिका आश्चर्य रह गई।
मैं कह रहा हूं ना, चली जाओ। इस तरह जोर से चिल्लाने पे अनामिका वहां बिना रुके हुए चुपचाप घर से बाहर निकल आती है। बाहर बहुत तेज बारिश हो रही थी। अनामिका भीगते हुए चलते चलते पहाड़ के ऊपर आके खड़ी होती है। इस तरह से अनामिका अपनी पूरी कहानी खुल के बताती है। फिर अनामिका देवी को देखकर कहती है, सासू माँ की बातें, उनकी सहेलियों की बातें कभी मुझे बुरा नहीं लगा, पर मैं जिनसे इतना प्यार करती थी, पसंद करती थी, जब उन्होंने ऐसी बातें कह दी कि तुम बौनी हो, मेरी जिंदगी से निकल जाओ, फिर मेरी जिंदगी मेरे पास रही नहीं। उसी पल, उसी क्षण मैं मर गई। इसका मतलब तुम वहां से यहाँ तक आई थी बस अपनी जान देने के लिए? हाँ। ठीक है, तो तुम बताओ ताकि तुम ना मरो, मैं क्या कर सकती हूँ? मुझे लंबी कर दो, सबसे ज्यादा लंबी। जो लोग मुझे बौनी बौनी कर कर मजाक उड़ाते थे, अब वो मेरी लंबाई देखकर मेरी तारीफ करें। सबसे ज्यादा ऊंचाई करूं या सबके तरह करूं? क्योंकि मैं सबसे नाटी हूँ, इसीलिए सबसे लंबा करो। मुझे आशीर्वाद दो। ठीक है अनामिका, जाके 3 बार नदी के पानी में डुबकी लगाओ, फिर तुम सबसे लंबी हो जाओगी। इतना कहकर देवी वहां से अदृश्य हो जाती है। बौनी अनामिका जाके नदी के पानी में 3 बार डुबकी लगाती है और वो लंबी हो जाती है। अब अनामिका सबसे लंबी हो जाती है। अब वो बौनी अनामिका नहीं रहती। अनामिका लंबी हो गई है, ये वो नदी के पानी में परछाई में देखती है और देखकर बहुत खुश होती है। फिर वो खुशी खुशी वहां से घर जाने लगती है। तब से बौनी अनामिका का नाम लंबी अनामिका में बदल जाता है और वो खुशी खुशी जीवन बिताने लगती है। आज यहीं तक, नई कहानी लेकर फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।